नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, जैसा कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में अपने सभी शिक्षा मित्र भाई बहनों को नई शिक्षा नीति और माननीय उप मुख्यमंत्री जी की वार्ता के बारे में बताया था, जिसमें नई शिक्षा नीति में शिक्षा मित्रों के अच्छे भविष्य के बारे में बात की गई थी और जल्द ही नई शिक्षा नीति के लागू होते ही शिक्षा मित्रों को के भविष्य को कहीं ना कहीं सुरक्षित करने की भी बात कही गई थी। अब मैं इससे हट के आपको एक और ट्वीट दिखाता हूं। ये ट्वीट जितेंद्र शाही जी के द्वारा की गई है और इसमें लिखा है कि शिक्षा मित्रों की लगभग सभी मांगे पूरी हो चुकी हैं, बस आर्थिक स्थिति सुधरनी बाकी है। इस पर हम अभी चर्चा करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको इस ट्वीट को पढ़ा देता हूं। देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि उम्मीद पूरी है, बाकी क्या है। लगभग सारी मांगे पूरी हो चुकी हैं, बस एक आर्थिक समस्या है जो लोग जूझ रहे हैं उससे, वह कोरोना के चलते नहीं हो पा रही है। जैसे ही कोरोना हटेगा आर्थिक स्थिति भी मजबूत हो जाएगी। तो इस पे रोहताश कुमार हैं, उन्होंने लिखा है कौन कौन सी मांगे पूरी हो चुकी हैं, अध्यक्ष जी जरा क्लियर करके बताएं। मुझे तो लगता है कि बस एक ही मांग पूरी हुई है और वो है हमारे 2600 साथी अब तक मर चुके हैं और हर रोज कोई ना कोई मर ही रहा है। तो जितेंद्र शाही जी ने लिखा है कि जब मालूम नहीं हो तो आपको क्या बताएं। ठीक है, तो आपने देखा इस वार्ता में, इस वार्ता में कहा गया कि शिक्षा मित्रों की सभी मांगे पूरी हो चुकी हैं, बस आर्थिक स्थिति सुधरनी बाकी है जो इस महामारी के चलते अभी नहीं हो पा रही है। इस महामारी के खत्म होते ही वो भी सुधर जाएगी। तो इस वार्ता से मैं सोच में पड़ गया हूं कि जो शिक्षा मित्र इस समय इतना परेशान है कि जिंदगी खत्म करने जैसे फैसले भी ले रहे हैं, उनकी सारी मांगे कब पूरी हो गई। दूसरी ये बात, बात तो सारी यहां पर salary की है, मानदेय की है, वेतन की है। जब वही इतना कम है तो शिक्षा मित्रों की बाकी मांगों का क्या करना है। जब शिक्षा मित्रों की को सामान्य शिक्षक की तरह ही पचास से साठ हजार रुपए वेतन मिलने लगेगा तो उनकी बाकी सारी मांगे तो वैसे के वैसे ही पूरी हो जाएंगी। पैंतीस सौ रुपए में इतने लंबे समय तक जॉब करने के बाद उनकी स्थिति इतनी खराब हो चुकी है कि शिक्षा मित्र जो है वो भुखमरी की कगार पर हैं। इसलिए मेरा विनम्र निवेदन कुछ इस प्रकार है कि भाई शिक्षा मित्रों के वेतन पर ध्यान दिया जाए, उनके भविष्य को लेकर यह सोचा जाए कि मात्र दस हजार रुपए में जिंदगी नहीं चल सकती। पूरा का पूरा फोकस जो होना चाहिए वो वेतन बढ़ाने पर होना चाहिए, चाहे वो समायोजन के थ्रू हो या फिर आप डायरेक्टली वेतनमान एक तय कर दें जो कि बहुत ही सम्मानजनक हो, तीस से पैंतीस हजार रुपए या इससे ऊपर, पर इससे कम वेतन नहीं देना चाहिए। तो ये जो बात, ये जो पूरी ट्वीट थी, इसको दिखाने का मेरा मकसद सिर्फ यही था कि शिक्षा मित्र हो चाहे संविदा पर कोई भी कर्मचारी हो, अनुदेशक हो, कुछ भी हो, इतने कम मानदेय में एक तो आप लोग काम करवा रहे हैं, उसके बावजूद भी दूसरी मांगे, दूसरी मांगे भाई सबसे बड़ी मांग यही होती है कि जो भी कर्मचारी कार्य कर रहा है उसके पास salary इतनी आनी चाहिए कि वो अपने पूरे परिवार को पाल सके।
मैं लगातार शिक्षा मित्रों से अप, लगातार जो अपडेट आती है वो आपको दिखाता रहूंगा, इसलिए मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट यही है कि इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।